नमस्कार, फल्मिबीट में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका गीतकारों की लिस्ट में अपना नाम देख जावेद अक्तर रह गए हैरान वरिष्ट गीतका जावेद अक्तर ने शुकरवार को कहा कि उन्होंने विवे कॉबरोय स्टारर फल्म पी एम नरेंद्र मोदी के लिए कोई गीत नहीं लिखा है उन्होंने कहा कि वो फल्म के ट्रेलर के क्रेडिट्स में अपना नाम देख कर हैरान रह गए जावेद ने क्रेडिट्स की एक तस्वी शियर की जिसमें गीतकार प्रसुन जोशी समीर अभेंद्र कुमार उपात्याय सार्दा पैरी जी और लवराज के साथ उनका नाम भी दिया गया है जावेद अक्तर ने ट्वीट किया मैं फल्म के पोस्टर में अपना नाम देख कर हैरान हूँ मैंने इसके लिए कोई भी गीत नहीं लिखा है बता दे विवेक और ब्रॉय पियमोदी के उपर बन रही बायपिक में उनका रोल निभाते नजर आएंगे पियमोदी से इस बायपिक में बॉलिवुड के सीनियर अक्टर मनोज जोशी अमिच शा की भूमिका निभाएंगे इस फल्म को एक या दो नहीं बलकि 23 भाशाओं में रिलीज किया जाएगा फल्म का डारेक्शन मेरी कॉम फेम उमांग कुमार कर रहे हैं विसुरेश औबरॉय और संदीब सिंग इस फल्म का निर्मान कर रहे हैं इससे आपको बता दे कि पीएम नरेंद मोदी बायपिक के मेकर्स को जावेद अक्तर ने लताड लगाई है इस फल्म के ट्रेलर को हूली के मौके पर दर्शकों के सामने पेश किया गया जिसे दर्शकों ने काफी इंजॉय भी किया है ट्रेलर को जिस तरह का रिस्पॉंस मिला है उससे माना जा रहा है कि ये फल्म सिनमा घरों में धमाल मचाएगी हाला कि रिलीज से पहले ये बायपिक फल्म एक विवात में फस गई है असल में निर्माताओ ने पीएम नरेंदर मोधी बायपिक का एक पोस्टर रिलीस किया जिसमें जानिमाने लेखक जावेद अक्तर का नाम सौंग राइटर के तौर पर लिखा गया है इससे हर किसी को लग रहा है कि जावेद अक्तर ने इस फल्म के लिए गाने लिखे है हाला कि ये बात सच बिलकुल भी नहीं है इतना ही नहीं जावेद अक्तर ने खुद इस बात की सफाई भी दी है बता दे जावेई दक्तर ने अपने सोचल मीडिया अकाउंट से पीएम नरेंद्र मोधी बाइपिक का पोस्टर ट्वीट करते हुए लिखा है कि मुझे फल्म का पोस्टर देखकर शौक लगा है मैंने इसका एक भी गाना नहीं लिखा है हलकि अब जावेई दक्तर का नाम पोस्टर पर कैसे आया ये तो अभी तक पता नहीं चल पाया है क्योंकि मेकर्स ने लेखक के ट्वीट का जवाब नहीं दिया है देखना दिल्चस्प होगा कि इस फल्म के मेकर्स इस पूरे विवात पर कब तक जबान खोलेंगे फिलाल इस वीडियों बस अतना ही लेकिन आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा